हेलो दोस्तों, नमस्कार। फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, धोखाधड़ी पर लगेगी लगाम, अब आधार में होगी जन्म से मृत्यु तक की डिटेल्स, जानिए UIDAI का आई का नया प्लान। आज के समय में आधार एक बेहद महत्वपूर्ण दस्तावेज है। सरकारी कामकाज से लेकर बैंकिंग या अन्य जरूरी काम के लिए आधार का होना अनिवार्य है। साथ ही आधार कार्ड में दी गई जानकारी का पूरी तरह से अपडेट होना होना सभी के लिए काफ़ी अहम है। समय पर आधार को लेकर सभी तरह के अपडेट्स देता रहता है। अब UIDAI ने आधार से जुड़े फर्जीवाड़े को रोकने के लिए धांसू प्लान ला रहा है। अब UIDAI ने आधार से जन्म और मृत्यु के डेटा को जोड़ने का फैसला लिया है। इसके तहत अब नवजात शिशु को अस्थायी आधार नंबर जारी किया जाएगा, बाद में इसे बायोमेट्रिक डेट डेटा के साथ अपग्रेड किया जाएगा। इतना ही नहीं, मृत्यु के पंजीकरण के रिकॉर्ड को भी आधार के साथ जोड़ा जाएगा ताकि इन नंबर से दुरुपयोग को रोका जा सके। यानी आधार में अब हर व्यक्ति के जन्म से से लेकर मरने तक के आंकड़े जोड़े जाएंगे। UIDAI के अधिकारी की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार जन्म के साथ ही आधार नंबर अलॉट करने से सुनिश्चित की होगा कि बच्चे और परिवार को सरकारी योजना का लाभ मिल सके। इससे कोई भी सामाजिक सुरक्षा। इसी तरह मृत्यु के डेटा से आधार को जोड़ने से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर योजना के दुरुपयोग को रोका जा सकेगा। अभी ऐसे कई मामले सामने आते हैं जिनमें लाभार्थी की मौत के बाद भी उसके आधार का इस्तेमाल हो रहा है। इसके लिए जल्द ही दो पायलट प्रोजेक्ट शुरू होंगे। दरअसल समय समय पर UIDAI ग्राहकों के हित के लिए प्लान पेश करता रहा, रहता है। अब UIDAI की जो जीरो आधार अलर्ट करने की भी योजना बना रही रहा है। इससे फर्जी आधार नंबर जनरेट नहीं होगा, यानी किसी तरह का फर्जीवाड़ा नहीं हो सकेगा। इसके तहत एक व्यक्ति को एक से ज़्यादा आधार नंबर अलर्ट नहीं किया जाएगा जा सकेगा। जीरो आधार नंबर से लोगों को जिनके पास जन्म, निवास, आय कोई को कोई प्रमाण नहीं होता है, ऐसे व्यक्ति को Aadhaar Aadhaar verified electronic size के जरिए आधार इको।